मेरे विचार में अब हम किसी भी संख्या से कोई भी संख्या घटाना सीखने के लिए तैयार हैं। आइए जो हम जानते हैं पहले उसे थोड़ा दोहराते हैं। तो यदि मैं आपसे पूछूँ 16 घटा चार कितना होता है? मैं 16 सेब बनाकर चार सेब कम कर सकता हूँ या संख्या रेखा खींच सकता हूँ। यहाँ संख्या रेखा खींचते हैं और यह 16 या शायद 17 हो सकता है। इसे 15, 14, 13, 12 और 11 तक ले जाते हैं। मैं आगे भी लिख सकता हूँ लेकिन जगह की कमी हो जाएगी। मान लीजिए मैं नहीं जानता कि 16 घटा चार कितना है। ज्यादा अच्छा होगा कि आप भी इसे अपने मन में सोचें। आप संख्या रेखा पर शुरू करें या अपने मन में इसकी कल्पना करें। आप चार स्थान पीछे जा सकते हैं। 16 घटा एक है 15, घटा दो है 14, घटा तीन है 13 और घटा चार है 12। तो उत्तर होगा 16 घटा चार है 12। अब इसे हल करने का एक आसान तरीका है, आप केवल अंकों के स्थानों पर ध्यान दें। मेरा कहने का मतलब क्या है समझाता हूं। दोबारा लिखते हैं। 16 घटा चार, मैंने जोड़ने के वीडियो में इस पर कुछ काम किया है। ये इकाई का स्थान है, छह इकाई के स्थान पर है, चार भी इकाई के स्थान पर है, एक यहाँ पर या इस कॉलम के थोड़े नीचे इस दहाई के स्थान पर है। यह दहाई का स्थान है। अब मुझे बताओ इसका क्या मतलब हुआ? अच्छा, तो 16 ऐसे ही है जैसे 10 धन 6। लिखते समय इस एक का मतलब है एक दहाई। यदि पैसों में बात करें तो इसका मतलब है 10 का एक नोट। यदि यहाँ दो होते तो मतलब 10 के दो नोट। 10 के दो नोट मतलब 20 रुपए। तो दो दस के नोट और छह एक के नोट। जो आप एक देख रहे हैं वो दहाई के स्थान पर है। यदि मेरे पास तीन सौ सत्तावन है तो आप इसे 100 के तीन नोट, 10 के पाँच नोट और एक के सात नोट मान सकते हैं। इसी कारण इसे सैकड़ा, इसे दहाई और इसे इकाई का स्थान कहा जाता है। और अब जब हम उधार लेने और समूह बनाने की बात करेंगे तो इस पर ज्यादा गहराई से जानेंगे। इस वक्त आपको 16 में से 4 को घटाने के बारे में नहीं सोचना है। अब आप केवल इकाइयों के स्थान पर देखें और 6 घटा 4 के बारे में सोचें। आप संख्या रेखा खींच सकते हैं या उंगलियों का प्रयोग भी कर सकते हैं। शायद आप अपने मन में याद कर पाएं कि 6 घटा 4 है 2।
छह घटा चार है दो। इसके बाद दहाई के स्थान पर जाते हैं। एक घटा कुछ नहीं मतलब यहाँ एक ही रहेगा और उत्तर होगा बारह। देखिए वही जवाब मिला। थोड़ा और सरल करते हैं। एक और सवाल करते हैं। यदि मैं आपसे कहूँ अठहत्तर घटा सैंतीस क्या है? हम इकाई से शुरू करते हैं। यहाँ कहेंगे आठ घटा सात। आठ इकाई में से सात इकाई कम करें तो यह एक के बराबर होगा। आठ घटा सात बराबर है एक। फिर हम दहाई के स्थान पर जाते हैं। सात घटा तीन, याद रखें ये सात दहाइयाँ या दस के सात नोट घटा दस के तीन नोट। तो अगर मेरे पास दस के सात नोट है तो दस के तीन नोट देने के बाद मेरे पास दस के चार नोट बचेंगे, यानी सात घटा तीन बराबर है चार। और इस तरह हम जान पाए अठहत्तर घटा सैंतीस बराबर इकतालीस। अब ये करना बड़ा मुश्किल होता अगर हम अठहत्तर सेब बनाते और उनमें से सैंतीस काटते, या फिर संख्या रेखा बनाकर अठहत्तर तक जाते और सैंतीस तक वापस लौटते। आपको जवाब तो मिल जाता, मगर समय बहुत लगता। आप सिर्फ़ एक कॉलम पर ध्यान दें तो आपको सही उत्तर मिल सकता है। तो अब ऐसा ही एक और उदाहरण देखते हैं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ कि ऐसा करने से कहाँ मुश्किल हो सकती है। तो मान लो मेरे पास मेरे पास पिचानवे घटा इकतीस है, पाँच घटा एक है चार, नौ घटा तीन है छः, तो पचानवे घटा इकतीस हुआ चौंसठ। आप शायद कहें कि घटाना आसान है। मैंने इकाई के स्थान को देखा और घटाया, दहाई के स्थान को देखा और घटाया, लेकिन हर बार ये इतना आसान नहीं होता है। थोड़े से अभ्यास से जान जाएँगे कि ये इतना कठिन भी नहीं है। तो यदि मैं कहूँ कि 22 22 घटा 17, 22 घटा 17 क्या है? एक बार फिर हम 22 सेब बनाकर उनमें से 17 कम कर सकते हैं और आप गिन सकते हैं। हमें सही उत्तर तो मिल जाएगा, लेकिन इसमें ज्यादा समय लगेगा। अब सोचना यह है कि क्या ऐसा कोई तरीका है जिससे हम यहाँ इसे कागज पर कर सकें? अब आप कहेंगे वैसे ही कीजिए जैसा पहले किया था। अब यहाँ देखें कि अगर मैं दो से सात घटाने की कोशिश करूँ तो दो बातें होंगी। अभी तक जो गणित आप लोग जानते हैं उसके हिसाब से मैं दो में से सात तो नहीं घटा सकता, केवल दो कम कर सकता हूँ। यह हमें शून्य से भी छोटी ऋणात्मक संख्या देगा जो हम नहीं जानते। हम यही जानते हैं कि दो से सात कम नहीं कर सकते, लेकिन यह भी जानते हैं कि सत्रह बाईस से छोटी संख्या है। अब समस्या यह है कि घटाने के सवाल को हम कैसे हल करें। अब हम जो यहाँ करने वाले हैं उसे उधार लेना या समूह बनाना कहते हैं। ये दो ठीक यहाँ, ये बाईस है बीस धन दो, ये बाईस यहाँ पर, तो बीस जमा दो ये सत्रह है, जो दस धन सात है। सत्रह लिखने का यह एक और तरीका है। अब यहाँ हमारे पास दो है। हमें घटाने के लिए सात से बड़ा कुछ चाहिए। तो हम इस दो या इस बीस से उधार लेते हैं, ये एक जैसे हैं। इसे दूसरे रंग में लिखते हैं। ये दो यहाँ पर बीस के समान है। दहाई के स्थान पर दो का मतलब दस के दो नोट। दस के दो नोट का मतलब बीस रुपए। इस दो का यही मतलब है। यदि मैं इस दो को बड़ा करना चाहूँ तो क्यों ना एक दस का नोट यहाँ से उधार लिया जाए। यदि यहाँ से दस का नोट लेकर इसे इकाइयों में बदलूं तो मुझे कैशियर के पास जाकर कहना पड़ेगा कि मुझे कुछ इकाइयों की ज़रूरत है। यदि मैं यहाँ से दस लेता हूँ तो ये दस रह जाएगा। तब इसे इकाइयों में बदलकर यहाँ रखते हैं। इस तरह ये बारह हो जाते हैं। यदि हम यहाँ देखें, यहाँ कैसा दिखता है? मैंने इस दो से एक लिया, अब ये दो एक हो जाएगा। ठीक है ना? हमने दो दस से एक दस लिया तो एक दस का नोट रह गया। फिर मैंने ये दस इस दो को दिया और ये बारह हो गया। अब हम वास्तव में घटा सकते हैं। बारह घटा सात है पाँच, बारह घटा सात, मैं यहाँ दाईं तरफ़ लिखकर थोड़े अलग तरीके से वही सवाल हल कर रहा हूँ, ये भी पाँच है। अब हमारे पास एक घटा एक बराबर है शून्य, इसे शून्य पाँच लिख सकते हैं जो पाँच के समान है, और यहाँ दस घटा दस होगा शून्य, तो ये शून्य पाँच है। इस तरह बाईस घटा सत्रह है पाँच। अब हम कुछ और मुश्किल सवाल करते हैं। उम्मीद है आप समझ गए कि उधार किस तरह लिया जाता है और समूह किस तरह बनाए जाते हैं। ये निर्भर करता है कि आप इसे किस तरह देखते हैं। तो अब मान लो हमें 703 में से सड़सठ घटाना है। यदि मैं अभी सीखी गई तकनीक आजमाऊं तो आगे रास्ता नहीं है। मैं कहूँगा तीन घटा सात, मेरे पास तीन सेब हैं, मैं इनमें से सात कम नहीं कर सकता। मुझे नहीं पता आगे क्या करना है। आप कहेंगे मैं उधार ले सकता हूँ, लेकिन बाईं तरफ़ देखें तो वहाँ पहले ही शून्य है। मैं शून्य से कैसे उधार लूँगा? इसके बाद वहाँ सात है, लेकिन सात से उधार कैसे ले सकते हैं? इस बारे में सोचने का एक सही तरीका है, जितना आप अभ्यास करेंगे उतना अच्छा। तो ये 703 को 100 के सात नोट धन 10 के शून्य नोट धन एक के तीन नोट के रूप में देखें, और सड़सठ में 10 के छह नोट या 60 धन सात नोट हैं। तो हम शून्य से उधार नहीं ले सकते क्योंकि 10 के नोट नहीं हैं, तो 100 के नोट के टुकड़े करने होंगे। इसलिए मैं 100 का एक नोट यानी 100 यहाँ से लेता हूँ, तो यहाँ 600 रह जाते हैं। इस तरह ये सात छह बन जाता है, ठीक। यह छह सैकड़ा के स्थान पर है या 100 के छह नोट के रूप में है। तो याद रखें, मैंने एक सौ का नोट लिया, तो अब मेरे पास सौ रुपए हैं, ठीक है ना। तो अब मैं इसके टुकड़े करके इसे नब्बे देता हूँ।
और दाएँ तरफ़, मेरा मतलब है नब्बे यहाँ और दाएँ तरफ़ दस का नोट देता हूँ। मुझे सौ के नोट से काम चलाना है, ठीक है? अगर मैं ऐसा करता हूँ, सौ का नोट निकालता हूँ तो मुझे मिलते हैं नौ दस के नोट या नब्बे रुपए। अब मेरे पास यहाँ नौ दहाइयाँ हैं और मेरे पास दस इकाइयाँ हैं। इसलिए मैं दस धन तीन जोड़ता हूँ तो ये तेरह हो जाता है। ऐसे कॉलम बनाकर हर एक कॉलम में संख्याएँ बांट लें। ऊपर की संख्या नीचे वाली संख्या से बड़ी है, इसलिए अब मैं घटा सकता हूँ। तो तेरह घटा सात है छः, नौ घटा छः है तीन, नौ घटा छः है तीन, छः घटा शून्य है छः, इस तरह सात सौ तीन घटा सड़सठ है छः सौ छत्तीस। अब आप कहेंगे कि मैं समझ गया हूँ कि तुमने क्या किया है। तुमने सौ यहाँ से लिए, तुमने नब्बे यहाँ पर रखे ताकि ये नौ हो जाए और तुमने यहाँ दस दिए, मगर तुम ये जानते कैसे हो? इसे करने का व्यवस्थित तरीका क्या है? चलिए मैं आपको इसे करने का एक तकनीकी रास्ता बताता हूँ। तो मान लीजिए मेरे पास 700 हैं, हम वही सवाल फिर करते हैं, 703 घटा सड़सठ। मैं ऊपर की संख्याएँ देखकर सोचता हूँ कि क्या वे सभी नीचे की संख्याओं से बड़ी हैं। मैंने देखा सात तीन से बड़ा है, छह शून्य से बड़ा है, तो मुझे कुछ करना होगा। मुझे तीन से शुरुआत करके विचार करना है कि क्या बाईं तरफ़ से उधार ले सकते हैं। बाईं तरफ़ देखें तो मैं शून्य से उधार नहीं ले सकता, इसलिए मैं बाईं ओर दो अंकों को एक साथ देखता हूँ और सोचता हूँ क्या सत्तर से उधार ले सकते हैं। बेशक मैं सत्तर से उधार ले सकता हूँ, हम जानते हैं ये असल में सात सौ है। यदि मैं सत्तर से उधार लेता हूँ तो क्या होगा? मैं सत्तर से एक दहाई लेता हूँ, अगर मैं सत्तर से एक दहाई लेता हूँ तो ये उनहत्तर हो जाएगा। अगर मैं सत्तर से एक दहाई लेता हूँ तो ये उनहत्तर हो जाएगा। और मैं इस एक को जो जो असल में दस है यहाँ तीन में जोड़ता हूँ। इस तरह दस धन तीन अब तेरह है। अब बिल्कुल उसी तरह मेरे कॉलम बन गए। हमारे पास तेरह घटा सात है छः, नौ घटा छः है तीन और छः ठीक यहाँ नीचे होगा। अब एक और तरीका देखें, एक और तरीका इसी सवाल को हल करने का। 703 घटा सड़सठ हल करता हूँ। हम बाईं तरफ़ से शुरू करते हैं। देखें, सात के नीचे तो कुछ नहीं है। अब इसे एक स्थान दाएँ चलें, यह शून्य है और अपने नीचे वाली संख्या से बड़ा नहीं है, शून्य छह से बड़ा नहीं है, इसलिए उधार लेने की जरूरत होगी। मैं सात से एक उधार ले सकता हूँ। असल में मैं सौ उधार ले रहा हूँ, ठीक? यदि मैं उधार लेता हूँ तो इस सात सौ को छह सौ बनाता हूँ।
यदि मैं सौ उधार लेता हूँ तो इसका मतलब है दस दहाइयाँ। ये ऐसे है जैसे हमने एक लिया और शून्य के सामने रख दिया, लेकिन असल में हम इसमें दस दहाइयाँ जोड़ रहे हैं। समझाने के लिए हमने यहाँ से एक लिया और शून्य के सामने इस तरह रखा। ये शून्य दाईं तरफ़ के शून्य की तरह है और ये एक हमने इससे लिया, ये छह हो गया और हम एक यहाँ ले आते हैं। अब हम कह सकते हैं, ठीक है, दस बेशक छह से ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर तीन अभी भी सात से छोटा है। हम तीन से सात नहीं घटा सकते, इसलिए फिर उधार लेना होगा। याद रखें, हम बाईं से दाईं ओर बढ़ रहे हैं। हल करने के ये सभी मान्य तरीके हैं। अब हम 10 से एक उधार लेते हैं। इस तरह 10 घटा एक हो जाएगा 9 और ये एक तीन को देते हैं, जो तेरह हो गया। याद रखें, हमने एक नहीं बल्कि इसमें 10 जोड़ा है। यदि मैं दहाई से एक लेता हूँ तो यह इकाई में 10 जोड़ने की तरह है। मैं आपको उलझन में नहीं डालना चाहता और उम्मीद है आपको यह तरीका समझ में आया होगा। तो बातों की गहराई तक पहुँचने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप सवाल हल करना सीख लें। तो तेरह घटा सात है छह, नौ घटा छह है तीन और छह घटा शून्य है छह। तो जवाब है छह सौ छत्तीस। कुछ और सवाल करते हैं, क्योंकि उधार लेकर घटाना कभी-कभी चकरा देता है कि आगे क्या करें। मान लो हम कहते हैं कि नौ सौ तिरपन घटा सात सौ चौवन। शायद हम इसे उन सभी तरीकों से अलग करें जो इस तरह के सवाल के लिए लेते हैं। मैंने पहला तरीका बताया है दाईं तरफ़ से शुरू करने का। अब देखें क्या तीन चार से बड़ा है? नहीं, तो इसे चार से बड़ा करते हैं। इस तरह हम पाँच से उधार लेते हैं। मैं इसे यहाँ करता हूँ। अब यदि मैं पाँच से उधार लेता हूँ तो पाँच होगा चार, और यदि मैं एक उधार लेता हूँ तो तीन हो जाएगा तेरह। याद रखें, यदि मैं दहाई से एक लेता हूँ तो असल में दस लेता हूँ। यहाँ पाँच में से चार दहाइयाँ बच गईं। एक दहाई को तीन में जोड़ें तो मेरे पास तेरह हुए। अब मैं तेरह घटा चार, तेरह घटा चार कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ समस्या है, चार पाँच से छोटा है। ये पहले ठीक था, अब गड़बड़ हुई है, इसलिए फिर उधार लेना होगा। मैं सैकड़ा के स्थान से एक उधार ले रहा हूँ, इसलिए ये आठ हो जाएगा। अब एक यानी सौ को दहाई के स्थान पर रखते हैं। सौ है दस दहाइयाँ, दस को यहाँ जोड़ने पर यह चौदह हो जाता है। मैंने वहाँ से एक लिया, यहाँ सौ को व्यवस्थित किया, इसलिए नौ का आठ बन गया। नौ सौ से मैंने सौ लिए तो आठ सौ रह गए, और जब मैंने सौ को दहाई में लिखा तो ये दस दहाइयाँ हैं, इसलिए उस चार में इन्हें जोड़ दिया। मैं इसे काट कर ऐसे चौदह लिख सकता हूँ ताकि समझ जाएँ कि चार को दोबारा लिखा है।
ये करके अब मैं आराम में हूँ। तेरह घटा चार है नौ, चौदह घटा पाँच है नौ, आठ घटा सात है एक, नौ सौ तिरपन घटा सात सौ चौवन है एक सौ निन्यानवे। अब हम बाईं से दाईं तरफ़ हल करते हैं। नौ सौ तिरपन घटा सात सौ चौवन। अलग रंग में लिखें। अब ये पिछली बार से थोड़ा अलग है। यहाँ नौ सात से बड़ा है। पाँच पाँच तो बेशक इस पाँच के बराबर है, इसलिए घटाने पर यहाँ शून्य होगा और तीन चार से छोटा है, इसलिए मुझे शायद यहाँ उधार लेना होगा। अगर यहाँ से उधार ले तो ये चार हो जाएगा और ये हो जाएगा चौदह। असल में बात वहीं पर आ जाती है जो हमने बाईं ओर किया है। इसकी बजाय आप यह करें, नौ सात से बड़ा है ठीक, या और सही ढंग से कहें तो नौ सौ तिरपन सात सौ चौवन से बड़ी संख्या है। आप जानते हैं ये धनात्मक संख्या होगी, ये संख्या इससे बड़ी है। अब एक और स्थान बाईं ओर जाते हैं। क्या तिरपन चौवन से बड़ी है? नहीं, बड़ी नहीं है, क्योंकि तिरपन चौवन से ज़्यादा नहीं है, इसलिए सैकड़ा के स्थान से उधार लेते हैं। इस तरह ये आठ हो जाएगा और हमारे पास सौ है। ऐसा करते हैं, हम इस सौ को यहाँ रखते हैं। यदि सौ को दस दहाइयों के रूप में दहाई के स्थान पर रखें तो पाँच होगा पंद्रह, ठीक? हम बाईं से दाईं ओर बढ़ रहे हैं। अब हम कहेंगे आठ सात से बड़ा है या फिर पंद्रह पाँच से बड़ा है। यहाँ हम देखते हैं कि तीन चार से छोटा है, लेकिन यदि हम पंद्रह से उधार लेते हैं तो ये चौदह होगा और ये तीन बन जाएगा तेरह, क्योंकि आपने दहाई के स्थान से एक लिया है। इसी कारण एक दहाई जो दस इकाइयाँ हैं, ये तीन में जुड़कर तेरह हो जाती हैं। ध्यान दें, चाहे हमने किसी भी तरीके से हल किया हो, हम उसी जवाब पर पहुँचे। बिल्कुल उसी तरह तेरह घटा चार है नौ, चौदह घटा पाँच है नौ, आठ घटा सात है एक। उम्मीद है आपको सही समझ आ गया। यदि आप कभी चकरा जाएँ तो फिर से इसे देखना चाहिए। उधार लेना बड़ा मुश्किल काम है। कभी आप उधार नहीं ले सकते तो कभी उधार लेते ही एक नई संख्या सामने आ जाती है। यदि आप चकरा जाएँ तो फिर से देखना चाहिए। आपको हमेशा समूह बनाने के तरीके के बारे में सोचना चाहिए। ये तरीका तब सही है जब संख्याएँ बहुत छोटी हो। मैं यहाँ सौ लेता हूँ। अब मुझे इस सौ के साथ दूसरे स्थानों में समूह बनाने हैं। इस मामले में हम सौ में से नब्बे या नौ दहाइयाँ यहाँ रखते हैं और फिर एक दस को ठीक वहाँ पर ताकि ऊपर की हर एक संख्या नीचे की संख्या से बड़ी हो जाए।